हेलो बच्चों, कैसे हो आप? अभी इस वीडियो में मैं सेकेंड चैप्टर जिसका नाम वर्क ऑफ the saints का हम लोग बाकी का आधा चैप्टर करेंगे। आधा चैप्टर मैंने इससे पहले समझा दिया है, अगर वो वीडियो आप नहीं देखो तो पहले देख लो, और अगर इस चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। अभी हम देखते हैं संत एकनाथ। ये देखो यहाँ पे संत एकनाथ है, बच्चे को गोद में लिए है। Sant Eknath married, Sant Eknath carried on the work started by Sant Namdev. मतलब संत एकनाथ जो थे वो संत नामदेव का जो भी काम था, वो जो भी उन्होंने अच्छे काम किए थे, संत नामदेव और संत ज्ञानेश्वर ने जो भी अपना काम शुरू किया था वो उनके बाद उनके काम को आगे बढ़ाए। He lived in Paithan. ये कहाँ पे रहते थे? पैथन में रहते थे। He preached that the way to reach God was through devotion, भक्ति मार्ग। मतलब प्रीच मतलब वो जो सिखाते थे कि भगवान तक पहुंचने का जो रास्ता है वो भक्ति मार्ग जो है वो लोगों को बताते थे कि मन से एकदम लगाव रखो तो ही भगवान के रास्ते में जा सकते हैं। He wrote numerous religious songs, abhangs, ovis and bharuds. मतलब इन्होंने बहुत सारे रिलीजियस सॉन्ग मतलब जो धार्मिक गाने रहते हैं उन्होंने बहुत सारे धार्मिक गाने लिखे जिनको क्या बोलते हैं, अभंग्स, ओवीज एंड भारूड्स। ये सब उन्होंने जो कविता जो गाने लिखे थे उसका नाम है। His advice to the people was not to accept any distinction of high and low. मतलब ये एडवाइस मतलब जो वो राय देते थे वो तो लोगों को क्या बोलते थे, डिस्टिंक्शन मतलब क्या होता है, भेदभाव, हाई एंड लो मतलब ऊपर नीचे। तो वो क्या बोलते थे कि कभी भी भेदभाव और ऊंच नीच मत करना, वो ये बताते थे लोगों को। He made friends with poor and the downtrodden and taught them devotion to God. मतलब फ्रेंड्स मतलब वो दोस्ती करते थे किससे, पुअर मतलब गरीब और डाउन थ्रोन मतलब जो पीड़ित गरीब लोग रहते थे उनसे वो दोस्ती करते थे और उनको क्या सिखाते थे कि भगवान के रास्ते में कैसे निकले, उससे मतलब उनकी पीड़ा दूर होएगी, वो सब वो सिखाते थे। His love extended even to the dumb animals. मतलब उनका जो प्यार था, डम मतलब ना समझ, उनका जो प्यार था यहाँ तक कि जानवर लोग तक भी पहुंचा। He exhorted the people to love all living beings and practiced what he preached. वो क्या बताते थे कि सभी जो भी जीवित चीज़ है सबसे प्यार करो, जैसे कि जानवर से भी प्यार करो, खाली इंसान से नहीं जानवर से भी प्यार करो, ये सब वो सिखाते थे। One day he was going to the river Godavari for a bath. Bath मतलब नहाना, तो वो रिवर मतलब नदी, मतलब वो एक बार नदी पे नहाने जा रहे थे, गोदावरी नदी पे। It was noon and very hot. Noon मतलब दोपहर और हॉट मतलब गर्म मतलब वो दोपहर का टाइम था, बहुत गर्म था। The sand bed along the river side was very hot too sand bed मतलब जो नदी का किनारा नहीं होता है, जहाँ पे रेत रहती है, उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो नदी का किनारा था, वो भी बहुत गर्म था, जो रेत थी। He heard the crying of a poor child sitting on the hot sand crying मतलब रोना। पुअर चाइल्ड मतलब गरीब बच्चा। तो उन्होंने एक गरीब बच्चे की रोने की आवाज़ सुनी कहाँ पे? जो रेत, गर्म रेत पे बैठ के रो रहा था। Eknath looked around and saw the child looked around मतलब आजू बाजू देखना। तो जो थे संत एकनाथ जो थे, उन्होंने आजू बाजू देखा और फिर बच्चा उसे दिखाई दिया। He rushed to him and looked around for the child's parent rushed मतलब भागना, भाग के जाना। पेरेंट्स मतलब मम्मी एंड डैडी। तो वो भाग के बच्चे के पास गए और उसके मम्मी डैडी के लिए इधर उधर देखे। He picked up the child in his arm pick मतलब उठाना आर्म मतलब हाथ। तो उन्होंने बच्चे बच्चे को अपने हाथ से उठाया। Wiped his tears and reached him home मतलब उसके आँसू पोछे बच्चे के वाइप मतलब पोछना। तो वो बच्चे के आँसू पोछे और उसको घर पहुँचाया। In this way by his personal example Eknath impress the impress the message of love and equality on the minds of the people मतलब इस तरीके से जैसे वो खुद देखो बच्चे की मदद किए, वो नदी के किनारे से उसको उठाया, गर्म जो रेती पे बैठा था उसको उठा के उसके मम्मी डैडी के बारे में पूछा और उसको उसके घर पहुँचाया। तो ये सबसे उन्होंने खुद मैसेज मतलब अपना खुद काम करके लोगों तक मैसेज पहुँचाया और लोगों को बहुत ही इम्प्रेस किया कि कैसे वो लोगों की मदद कर सकते हैं। तो इससे बहुत लोग उनके भक्त बने। अभी आगे क्या है? संत तुकाराम। तो संत तुकाराम कौन है? ये देखो यहाँ पे, ये संत तुकाराम है ये। देखो यहाँ पे ये कुछ भगवान के लिए कुछ शायद कविता गा रहे हैं ये इसमें। Two great saints Tukaram and Ramdas live in the Shivaji's time. मतलब ग्रेट मतलब महान, दो, दो महान जो संत थे ना साधु, तुकाराम और रामदास, ये कब थे? शिवाजी के टाइम पे रहते थे ये। तुकाराम केम फ्रॉम देहू। जो तुकाराम जी है वो कहाँ के थे? देहू के थे, वो देहू से आए थे, नियर पुणे, वो पुणे के पास है। He owned a farm and also a shop. तो उनके पास क्या था? फार्म मतलब खेत और शॉप मतलब दुकान। उनके पास and and also a grocery shop, मतलब उनके पास खेत था और राशन की एक दुकान थी। His forefathers used to lend money to the needy people. Forefather मतलब पूर्वज लोग जो रहते हैं ना, जैसे दादा परदादा, उनको बोलते हैं फोर फादर। लैंड मतलब उधार देना, नीडी मतलब जरूरतमंद। तो वो लोग क्या, जो इस इनके जो दादा परदादा लोग थे वो क्या करते थे, वो गरीब को, गरीब लोग को उधार देते थे, जो जरूरतमंद थे उनको उधार देते थे। अभी आगे देखते हैं यहाँ पे क्या है। Tukaram drowned in the river Indrayani all the record of the loans paper he had. मतलब तुकाराम जी थे ना, उन्होंने ड्रोन मतलब डुबाना, और लोन पेपर्स मतलब जो कर्जा के पेपर रहते हैं ना, कर्ज के जो रहते हैं जिसपे लिखा रहता है कि किसका कितना कर्ज है उनके पास, वो था। तो उन्होंने क्या किया, जो भी थे उनके पास पेपर, जो लोन पेपर, जो कर्जा नहीं उनके पूर्वज लोग देते थे गरीब को, उस सब का जो पेपर था ना उसमें लिखा था किसको कितना लोन दिया है, कितना कर्जा, वो सब उन्होंने नदी में डुबा दिया। क्यों? वहाँ यहाँ पे लिखा thus giving relief to many. तो इससे क्या हुआ, जो जिसके भी ऊपर कर्जा था तो उनको लौटाना नहीं पड़ेगा उनको, तो इससे रिलीफ मतलब सुकून, बहुत लोग को सुकून मिला। अभी गरीब लोग कैसे जल्दी कर्जा वापस नहीं कर पाते, जब उनको मालूम पड़ा कि स-, जो संत तुकाराम है उन्होंने ऐसा किया तो बहुत खुश हो गए, बहुत सुकून उनको मिला। He would go to the neighbouring hill and sing songs in the praise of the god Vitthal. Neighbouring मतलब पड़ोसी, तो वो पड़ोसी जगह जाते थे, पड़ोसी पड़ोस में जाते थे और वो गाना गाते थे किसके लिए, भगवान विट्ठल के लिए वो गाना गाते थे। On the eleventh day Ekadashi of the month of Ashadh and Kartik he would go to Pandharpur. तो मतलब जब, अ, ल-, ग्यारहवें दिन पे एकादशी और, अ, अशद के इन कार्तिक, अ, कार्तिक जो महीना है वो, वो टाइम पे कहाँ पे जाते थे, पंढरपुर पे, पंढरपुर जाते थे। He wrote devotional song, abhangs and performed kirtans. मतलब वो, अ, धार्मिक गाने, धार्मिक कविता, अ, लिखते, लिखते थे और कीर्तन परफॉर्म करते थे। कीर्तन तो आपको मालूम होएगा। Thousands, thousands flocked to listen him. Flock मतलब बड़ी भीड़ में कहीं जाना, तो कैसे बहुत हजारों लोग जमा होते थे उन्हें सुनने के लिए, उनके कीर्तन और गाना सुनने के लिए। Shivaji Maharaj also attended his kirtans. मतलब शिवाजी महाराज, शिवाजी महाराज के टाइम के संत थे ना तुकाराम, तो शिवाजी महाराज भी इनका जो कीर्तन था वो सुनने के लिए आते थे। Sant Tukaram preached to the people about the virtues of pity, forgiveness and peace of mind. Sant Tukaram preach मतलब सिखाना, फॉरगिवनेस मतलब माफी, पीस ऑफ माइंड मतलब मन की शांति। तो वो लोगों को क्या सिखाते थे कि कैसे लोगों को माफी करे, पिटी माफ करे, पिटी मतलब दया, कैसे लोगों के ऊपर दया करे, गरीब के ऊपर, और कैसे मन की शांति कैसे मिलेगी, वो सब सिखाते थे लोगों को। He also gave them the message of equality. मतलब वो और क्या, वो क्या मैसेज देते थे, वो क्या लोगों को संदेश देते थे, इक्वालिटी मतलब समानता का, मतलब कि गरीब और अमीर ऊंचे, अ, एक समान है, कोई ऊंचा नीचे किसी की, मतलब किसी को ऊंचे या नीचे नजर से मत देखो, वो सब वो सिखाते थे। He alone is a saint and God dwells with him who calls the weak and the downtrodden as his own.
मतलब वो एक ऐसे ही वो एक ऐसे अकेले सेंट थे जो मतलब गरीब लोग को और कमज़ोर लोग को अपना बुलाते थे। He impressed this truth on the minds of the people मतलब उन्होंने इस ट्रूथ मतलब सच्चाई माइंड मतलब दिमाग, वो लोगों के दिमाग में ये डाले कि जो गरीब लोग हैं वो कैसे पराये नहीं है, जो नीची जाति के है वो भी पराये नहीं, वो एक ही समान है, ये सब वो सिखाते थे। He made them think think मतलब सोचना, वो लोगों को सोचने के लिए मजबूर किया क्या? People accepted him as a great religious leader and short and showered their praise on him showered मतलब बरसाया प्रेज मतलब वाहवाही। तो लोगों ने कैसे उनको एक्सेप्ट कर लिया, उनको एक साधु के रूप में मान लिया और लोग उनको, उनके भक्त बन गए और मतलब अपने, उनकी बहुत तारीफ़ की लोगों ने। Even today all over Maharashtra we hear people proclaiming Dnyanoba Tukaram the names of the two great saints proclaiming मतलब घोषणा करना मतलब बताना कि आज भी हम महाराष्ट्र में देखते हैं और सुनते हैं किनके नाम? ये सेंट के नाम, ज्ञानबा और तुकाराम, ये दो सेंट के नाम आज भी हम सुन Sant Dnyaneshwar is called Dnyanoba also. मतलब देखो यहाँ पे ज्ञानबा और तुकाराम दिया, तुकाराम तो हमने नहीं देखा, और ये जो ज्ञानबा जो है वो ज्ञानेश्वर को ज्ञानबा भी बोलते हैं। तो ये दोनों संत के नाम आज भी हम सुनते हैं। Even today Tukaram Gatha is read in every household. Tukaram Gatha जो है, जो संत इसी संत ज्ञानेश्वर ज्ञाने संत तुकाराम जी ने लिखा था, वो आज हर घर में भी पढ़ा जाता है, आज भी। अभी आगे क्या है? समर्थ रामदास, देखो ये भी एक संत है, देखो यहाँ पे इनका फोटो दिया, ये समर्थ रामदास है। क्या लिखा है यहाँ पे? एट द सेम टाइम, मतलब वही वक्त वही टाइम पे, the hills and valleys of Maharashtra were filled with the echoes of Jai Jai Raghuvir Samarth, glory glory be to great Rama, and ino and ino and invocation constantly on the lips of the great saint Ramdas. मतलब हिल्स मतलब माउंटेन, वैलीज मतलब घाटी होती है, इकोज मतलब गूंज, इनो इन्वोकेशन मतलब प्रार्थना, कॉन्स्टेंटली मतलब लगातार, लिप्स मतलब होठ। तो वो टाइम पे जो महाराष्ट्र में है ना, वहाँ पे महाराष्ट्र की घाटियों में, महाराष्ट्र के पहाड़ों में आ, हमें लगातार वो टाइम पे सुनाई देता था, सबके जमा, सबके जो होठ पे क्या रहता था, ग्रेट ग्रेट सेंट रामदास के नाम रहते थे। ठीक है, वो भी बहुत बड़े संत थे वो टाइम के। Ramdas was born at Jamb on the banks of the Godavari in in Maratha in Marathwada. मतलब ये कहाँ पैदा हुए थे? बैंक्स मतलब नदी का किनारा, वो गोदावरी के नदी के किनारे पैदा हुए थे।
His birthday falls on Ram Navami. उनका बर्थडे कब आता है? रामनवमी, मतलब उनका जो वो पैदा हुए थे तब रामनवमी थी। The day on which the great hero Rama was born, मतलब ग्रेट हीरो मतलब जो बहुत ही महान हीरो रहते जिनने, जिन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, वो कब पैदा हुए थे? रामनवमी, रामनवमी पे। Narayan was his real name. उनका असली नाम क्या था? नारायण। जो स-, अ, समर्थ रामदास है उनका असली नाम था Narayan. But he preferred to call himself Ramdas. लेकिन उन्हें जो मतलब वो क्या पसंद करते थे अपने आप को बुलाना? Ramdas, the servant of Rama, जिसका मतलब क्या है? सर्वेंट ऑफ रामा मतलब कि जो ये रामा का जो भक्त हो। Through his work, through his great book Dasbodh, he taught men the ways of good life. Dasbodh जो है उनकी एक बुक है जिससे उन्होंने क्या सिखाया लोगों को? गुड लाइफ मतलब अच्छी जिंदगी के बारे में सिखाया कि अच्छी जिंदगी कैसे जिए, वो इन, अपनी बुक से, ये जो महान बुक इनकी है इससे सिखाते थे। थ्रू हिज मनाके श्लोक, थ्रू हिज मनाके श्लोक stanzas addressed to the mind, he gave people lesson in good thoughts and good conduct. मतलब ये जो इनका मना, मनाके श्लोक है इसके द्वारा इन्होंने लोगों को क्या सीख दी, यहाँ पे देखो ये mind he gave people lessons in good thoughts and good life. इसके जरिए इन्होंने क्या लोगों को मैसेज दिया कि अच्छी जिंदगी और अच्छा काम कैसे करें, वो इन्होंने बताया। To popularise the worship of strength, popularise मतलब मशहूर करना, वर्शिप मतलब जो प्रार्थना रहती है, तो उन्होंने जो, अ, ताकत है, प्रार्थना की ताकत को, अ, मशहूर करने के लिए क्या किया, he raise the, he raise the temple of Hanuman. उन्होंने क्या किया, रेज मतलब उठाया, टेम्पल मतलब मंदिर, हनुमान का मंदिर उन्होंने बनाया, हनुमान जी का। द गॉड ऑफ स्ट्रेंथ, जो को क्या है, जो है ये ताकत के भगवान जिनको बोलते हैं। He exhorted people to be strong and told them of the power that resides in a united people. United people मतलब एकता, एकता जो रहती, यूनाइटेड मतलब एकता। तो उन्होंने लोगों को क्या बताया, एकता, जो लोगों के एकता में जो ताकत है वो उन्होंने बताया। He taught them to organise themselves and fight against injustice. Organise मतलब खुद को बनाना। तो उन्होंने लोगों को क्या सिखाया कि अपने आप को अन्याय, इनजस्टिस, इनजस्टिस मतलब अन्याय, उन्होंने लोगों को सिखाया अन्याय के खिलाफ लड़ने के लिए। This gave courage to the people. Courage मतलब हिम्मत, तो इस वजह से सबको हिम्मत मिली इस, इससे। The work of the saints brought about the great awakening among the people. Awakening मतलब जागरूकता। तो ये जो साधु लोग के जो काम थे इससे लोगों में बहुत जागरूकता आई। जैसे कि लोग भेदभाव करते थे तो अब भेदभाव लोग करना बंद कर दिए। लोग लो, लोगों को नीचे और ऊंची नजर से, नीची नजर से देखते थे, वो करना बंद कर दिए। Religion once again became a thing to be respected and a spirit of self reliance was born.
मतलब क्या था यहाँ पे, क्या है, religion first again became a thing to be respected, मतलब इज्जत। तो कैसा ये जो धर्म है वो इज्जत, बहुत इ-, इज्जत की चीज़ बन गई। अ, समाज में रिलीजन की जो है जो इज्जत वो वापस बढ़ गई। People regain their lost confidence, मतलब लोगों को जो लॉस्ट मतलब खोया हुआ, रीगेन मतलब वापस मिला, तो लोगों को अपनी खोई हुई जो, जो विश्वास था भगवान में ये सब में वो वापस मिल गया लोगों को, संत लोग की वजह से, साधु लोग की वजह से। The great awakening among the people brought about the saint. Awakening मतलब जागरूकता, मतलब ये जो लोगों में जागरूकता आई ये संत लोग की वजह से बहुत ज्यादा जागरूकता आई। And help Shivaji in his fight for Swaraj. ये हमने फर्स्ट चैप्टर में देखा था, शिवाजी ने जो स्वराज बनाया था जिसमें लोग एक समान है, कोई ऊंचा नीचा नहीं है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, सबको एक समान रखना है। तो ये जो स्वराज उन्होंने बनाया था शिवाजी से ने, तो इस, इसको मदद किसने किया था, ये संत लोग की जो, जो सिखाई हुई बातें थी उससे शिवाजी को स्वराज बनाने में बहुत मदद मिली थी। ठीक है, तो ये देखो ये हमारे चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो आप पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ लो, रिवाइज कर लो। अगले वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करेंगे, मैं आपको ये कराऊंगा। ठीक है, तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो, लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो।